नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी ये क्या है और इसके सामने क्या-क्या चुनौतियाँ आती हैं हमारे सामने और कैसे हम इससे हमारी एक तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं वहाँ तक हम हमारी डिप्लोमेसी पावर कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, पॉलिटिकल कनेक्टिविटी कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। और नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी अभी ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि अभी हाल ही के अंदर क्या हुआ, जो हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जयशंकर प्रसाद जी, वो मालदीव के प्रेसिडेंट से मिले और वहाँ पर जो मालदीव है उन्होंने एक अलग से पॉलिसी बना रखी है भारत के लिए, इंडिया फर्स्ट पॉलिसी। आप देखेंगे मालदीव की एक इंडिया फर्स्ट पॉलिसी भी चलती है। तो भारत देश की हो गई नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, मालदीव की हो गई इंडिया फर्स्ट पॉलिसी। अब जो दोनों जो पॉलिसी है वो एक दूसरे की कॉम्प्लीमेंट है, कॉम्प्लीमेंट यानी एक दूसरे को पूरा करती हैं। और अब ये जब दोनों पॉलिसी एक साथ आती हैं तो दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। खैर, इसी चीज़ को हम बहुत अच्छे से इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। देखिए, पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आप बात करते हैं कि भारत की जो नेबरहुड, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है इसके बारे में। देखिए, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के मत, इसका मतलब होता है कि इंडिया जो है वो अपने साथ जो भी हमारे दे-, हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ एक ऐसा रिलेशन वो कायम करेगा, जैसे कि फ्रेंडली जो रिलेशन होगा और म्यूचुअल बेनिफिट रिलेशन जो है वो अपने पड़ोसी देशों के साथ बनाने के लिए वो कोशिश करेगा। इस पॉलिसी का मेन फोकस यही है, म्यूचुअल बेनिफिशियल, अ, रिलेशन मतलब कि भाई दोनों ही देशों को फायदा हो, दोनों ही देशों के बीच में मैत्री, मैत्रीपूर्ण संबंध जो है वो बने रहे। और भारत एक एक्टिव डेवलपमेंट पार्टनर है, ऐसा नहीं है कि बस बना के छोड़ दी हो पॉलिसी, अब भारत उसके ऊपर वर्क नहीं कर रहा। हाँ, हम हर जगह वर्क कर रहे हैं। और इन देसी, अ, जो ये देश हैं नेबरहुड, जो हमारे जो देश हैं नेबरहुड, जो पड़ोसी देश हैं, हम बहुत सारे देशों के साथ काफ़ी सारी परियोजनाएं के अंदर शामिल भी हैं। और भारत की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो जो लोग हैं, जो किसी भी दूसरे देश के जो लोग हैं वहाँ का पीपल ओरिएंटेड है, रीजनल फ्रेमवर्क या फिर कहें कि म्यूचुअल बेनिफिशियल प्रोवाइड करने वाली एक पॉलिसी है। ऐसा नहीं है कि हमने आपकी हेल्प की और अब इस हेल्प के बदले आप हमें ज़मीन दे दीजिए, जैसे हम्बनटोटा जो है वो श्रीलंका का चीन ने हड़प लिया पैसों के बदले, पैसों के लिए कि भी पैसे नहीं दे पाया था चीन, श्रीलंका, तो चीन ने उसकी एक ज़मीन ले ली। हम ऐसा नहीं करते, हम करते हैं कि हमारी जो एक ऐसी पॉलिसी है वो बहुत ज़्यादा एक समृद्ध हम कह सकते हैं, जिससे हम जो देश है वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करते हैं, वहाँ के जो लोग हैं उनको हम समृद्ध करने की कोशिश करते हैं या फिर इस पॉलिसी के तहत समृद्ध करने की कोशिश की जाती है। और यहाँ पर दोनों ही देशों को, दोनों ही देश, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ भारत को फायदा हो रहा है, यहाँ दोनों ही देश जो भी हमारे देश के साथ पड़ोसी जो देश हैं या फिर दो या तीन जितने भी हमारे पड़ोसी देश हैं उनके साथ हम ऐसा रिलेशन बना के रखते हैं कि जो हम दोनों ही देशों का उसमें फायदा हो, बेटर कनेक्टिविटी हो, वहां पर जो लोग हैं वो अच्छे से एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो पाएं, सिक्योरिटी है जो वो बॉर्डर के ऊपर वो अच्छे से बनी रहे वहां पर।
और जो रिलेशन है दोनों देशों के बीच में, जितने भी हमारे पड़ोसी देश हैं वो बहुत ज़्यादा मजबूत हों। तो ये सारे जो काम है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत आते हैं। इसका मेन फोकस क्या है, पर्पस क्या है इस पॉलिसी का? देखिए, भारत ने अभी आपको पता है कि हमारे देश के अंदर जैसे कि हम बात करें शार्क, यानी कि South Asian Association for Regional Cooperation, जो इन देशों के साथ जो सदस्य देश हैं इस शार्क के, उनके साथ एक एमओयू साइन किया था, जिसमें बोला गया था कि जो भारत है सीमा पर जो संसाधन है, ऊर्जा है, माल है, श्रम है, सूचना है, उनका मुक्त प्रवाह करेगा, मतलब उनके ऊपर कोई टैक्स जो है वो वसूलेगा नहीं। पड़ोसी देशों के साथ संबंध में सुधार, पड़ोसियों के साथ संबंधों में सुधार करना भारत में प्राथमिकता में आता है, प्रायोरिटी प्रायोरिटी में आता है। ऐसा नहीं कि हम अकेले ही आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। हमारे आसपास अगर कत्लेआम है, वहां पर ऐसी अराजकता है, तो वो डेफिनेटली भारत को परेशान करेगी, या फिर कोई और दूसरा देश जो है वो उसका फायदा उठा सकता है भारत को ही नुकसान देने के लिए। तो हमारे जो देश हैं, हमारे जो पड़ोसी देश हैं, उनके लिए हमारी जो प्राथमिकता वो मतलब कि वो हमेशा अव्वल टॉप पे ही रहती है कि हमें उनके सुधार लाना है, वहाँ के साथ मिलजुल कर हमें चलना है। ये हर सरकार करती है, ऐसा नहीं कि पहली सरकार कर रही है पिछली नहीं करती थी, हर सरकार ही करती है। दूसरा, इस पॉलिसी के तहत जो है हम वार्ता यानी कि डायलॉग करते हैं, हम एक दूसरे देशों के साथ वहां पर जो क्षेत्रीय कूटनीति पर ध्यान केंद्रित करते हैं, मतलब कि पॉलिटिकल कनेक्टिविटी की जाती है, दोनों देशों के बीच में रिलेशन जो है वो मजबूत किए जाते हैं, किससे? डायलॉग के द्वारा। एक आता है हमारे देश में ये जो फिर कहें कि इंडियन जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसमें इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन भी होता है, वही किसी भी देश के साथ व्यापार संबंधों को बढ़ाने पर यह फोकस करती है। भारत ने इस क्षेत्र में विकास के उद्देश्य से जो भी जो शार्क में सम्मेलनों में भाग लिया था और इसके सदस्य देशों को ढांचा यानी जो वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर जो परियोजनाएं हैं उनके अंदर इन्वेस्टमेंट भी किया था भारत ने। उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए अगर मैं बात करूं तो बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, जहां पर मोटर व्हीकल समझौता हुआ था, जल शक्ति प्रबंधन, इंटरग्रिड कनेक्टिविटी, भारत की भागीदारी से जो है वो ये देखा जा रहा है। तो इतने सारे काम जो है वो इंडियन नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत किए जाते हैं। अब आपदा प्रबंधन, जैसे कि किसी किसी भी देश में कोई भी पर, आ, कोई डिजास्टर हो गया हो, उसके आ, उसके बच बचाव के लिए या फिर जो वेदर फोरकास्टिंग है, कम्युनिकेशन है, वो दूसरे देशों तक दूसरे देशों के लिए साझा करने के लिए ताकि वो वहाँ पर मैनेजमेंट कर पाए, तो ये सब काम जो है वो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत आता है। दूसरा, सैन्य तथा सुरक्षा आयोग। देखिए, भारत विभिन्न रक्षा अभ्यासों के आयोजन में भारत भाग लेकर सैन्य सहयोग के माध्यम से क्षेत्र में सुरक्षा सुनिश्चित करने पर भी ध्यान केंद्रित कर रहा है। अब देखिए, इतना सारा तो हम कर ही रहे हैं, अब बात आती है जो मिलिट्री है दूसरे देशों के साथ, हम उनके साथ अभ्यास करते रहते हैं ताकि हमारा जो एक तरीके से होता है ना कि हमारे जो सुरक्षा है, हमारे देश की सुरक्षा है, वो सुनिश्चित की जा सके। क्लियर हुआ?
अब पड़ोसी देशों के साथ अगर मैं बात करूं भारत और मालदीव के रिलेशन के बीच में, एक तो हमारे देश के हमने मैंने आप लोगों को बताया कि जो हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं और जो वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं मालदीव के, वो दोनों मिले और दोनों की एक ही पॉलिसी है। जैसे भारत की जो पॉलिसी है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी और मालदीव की है इंडिया फर्स्ट पॉलिसी। ये दोनों पॉलिसी वो एक दूसरे की कॉम्प्लीमेंट्री और डेफिनेटली इससे दोनों ही देशों को जो है वो बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा है। खैर अब यहाँ पर जो विदेश मंत्री गए हैं इनकी दो दिन की यात्रा है और इस दो दिन की यात्रा में काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं या फिर कहीं की काफ़ी सारे प्रोजेक्ट हैं उनके ऊपर साइन किए गए हैं। सबसे पहले आता है एक हमारे सामने अडू रिलैक्स, ये क्या है हिंदी में, हिंदी में शायद थोड़ा मुश्किल से पढ़ा जाता है, हाँ री रिक्लेमेशन, रिक्लेमेशन के एंड शोर प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट। यहाँ पर इसके लिए भारत ने 80 मिलियन अमेरिकी डॉलर दिए हैं मालदीव को। अडू में एक ड्रग डिटॉक्सिफिकेशन और रिहेबिलिटेशन सेंटर जो है वो स्थापित करने में भारत मदद करेगा। और ये जो, जो काम ये जो गवर्नमेंट भारत सरकार के द्वारा किया गया है ये अकेला काम नहीं है, ऐसे 20 सबसे बड़े काम जो है वो भारत सरकार के द्वारा जो चलाए जा रहे हैं उनमें से ये एक है। अब इसके अलावा आर्थिक सहयोग, देखिए पर्यटन जो है वो मालदीव की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है। पर्यटन मेन, मेन जो है कहने कि किसी भी देश की जो रीढ़ की हड्डी क्या है, जैसे हमारे देश में जो एग्रीकल्चर है वो हमारे देश में बहुत ज़्यादा रोजगार प्रोवाइड करता है और बहुत सारा हमारे देश के अंदर एक रीढ़ की हड्डी कहलाता है रोजगार। अब यहाँ मतलब जो कृषि है। इसके अलावा हम बात करें मालदीव की, मालदीव में जो एक तरीके के कहें पर्यटन, पर्यटन जो है इसका प्रमुख रोजगार का या फिर हम कहें कि किस इस मालदीव को चलाने का जो है एक मेन सोर्स जो है वो पर्यटन ही है। वर्तमान में अब देखिए मालदीव जो है भारत के लिए एक देखा जाए तो टूरिस्ट प्लेस बना हुआ है और कई भारतीय वहां पर रोजगार के लिए जाते भी हैं। वर्ष 2021 में, अगस्त 2021 में भारतीय कंपनी थी एक एफकॉन, उसने मालदीव में अब तक का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट कर दिया है। मतलब कि इस कंपनी, इसका नाम है ग्रेटर मेल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट, ये स्टार्ट किया गया भारतीय कंपनी के द्वारा। अब भारत भूटान की अगर हम बात करें तो देखिए भारत भूटान संधि मित्रता संधि थी 1949। यह संधि अन्य बातों के अलावा स्थायी शांति और मित्रता और मुफ्त व्यापार, वाणिज्य और एक दूसरे के नागरिकों का सम्मान, न्याय प्रदान करने के ऊपर जोर देती है। 2007 में इसके ऊपर संशोधन किया गया था जिसमें भूटान को अपनी स्वतंत्र विदेश नीति जो है वो निर्धारित करने के लिए प्रेरित किया गया था। इसके अलावा जल विद्युत सहयोग है। वर्ष 2006 में जल विद्युत सहयोग पर समझौते पर साइन किए गए थे। इस समझौते में एक प्रोटोकॉल के तहत 2020 तक भूटान को सब न्यूनतम न्यूनतम 10,000 मेगावाट जल विद्युत विकास, और अब ये जो है अपना ही देश ये यूज कर लेगा भूटान, और जो बच जाएगी उसको वहां पर एक तरीके से इंपोर्ट करवा सके, एक्सपोर्ट करवा सके, ये भी सहमति की गई थी। ये सारी जो है वो भारत सरकार के साथ की गई थी। इसके अलावा आर्थिक सहायता, देखिए भारत भूटान के विकास के विकास में प्रमुख भागीदार देश है। 1961 में भूटान की पहली पंचवर्षीय योजना के शुभारंभ के बाद से भारत भूटान की फिस्कल ईयरली जो योजना है उसमें वित्तीय सहायता प्रदान करता ही आ रहा है। भारत ने भूटान की बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो स्टार्ट हुई थी 2018 में 2023 तक चलेगी, इसके लिए 4500 करोड़ रुपए जो भारत ने दिए हैं भूटान को। अब बात करते हैं भारत नेपाल। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा नेपाल की यात्रा की गई थी लुम्बिनी में, जहां पर बुद्ध की जन्म स्थिति जो जन्मस्थली जो लुम्बिनी है वहां पर, और यहाँ पर जो है कि बौद्ध विहार में नेपाली प्रधानमंत्री भी यहाँ पर शामिल थे और एक आधारशिला रखी थी यहाँ पर भारतीय सहायता से बनाए जा रहे हुए जनाए जा रहे बौद्ध विहार की। 1950 में शांति और मित्रता की संधि। देखिए संधि दोनों देशों में निवास, संपत्ति, व्यापार, आवाजाही के लिए भारतीय और नेपाली नागरिकों के पारस्परिक व्यवहार के बारे में बात करती है। यह भारत के नेपाली और दोनों व्यवसायों के लिए, मतलब कि भारतीय और नेपाली दोनों व्यवसायों के लिए राष्ट्रीय व्यवहार भी स्थापित करता है। अर्थात अगर एक बार आयात किए जाने के बाद विदेशी वस्तुओं को घरेलू सामान के से अलग नहीं माना जाएगा, मतलब कि अगर कोई नेपाल से कोई सामान भारत के अंदर आ रहा है तो इसको ऐसा नहीं माना जाएगा कि विदेश से आया, इसको घरेलू ही माना जाएगा, ये कंसिडर किया जाएगा। इसके अलावा जल विद्युत परियोजनाएं, देखिए दोनों देशों के बीच 490.2 मेगावाट और अरुण चार जल विद्युत परियोजना के विकास और कार्यान्वयन के लिए सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड और नेपाल विद्युत प्राधिकरण के बीच पांच समझौतों पर साइन किए गए। नेपाल ने भारतीय कंपनियों को नेपाल में आमंत्रित किया है कि वो पश्चिम सेती सतलुज परियोजना में निवेश करने के लिए वहां पर तत्पर रहें या फिर आगे आए निवेश करने के लिए। अब भारत और श्रीलंका के बीच में बात कर लेते हैं। हाइब्रिड पावर, देखिए भारत और श्रीलंका ने एक समझौते पर साइन किए गए थे। भारत को जाफना में तीन द्वीप, एक का नाम है नैनातीवु, दूसरे का नाम है डेल्फेट, इसका एक और ही नाम है नेदुनिथीव, नेदुनिथीव, और एक तीसरा है एनेला इटीवू। यहाँ पर हाइब्रिड विद्युत परियोजना स्थापित करने की सुविधा प्रदान की। समुद्री बचाव समन्वय केंद्र यानी maritime rescue coordination centre, Bharat और श्रीलंका एक समुद्री बचाव समन्वय केंद्र स्थापित करने के लिए भी सहमत हुए, जो पड़ोसी देशों के बीच अधिक रक्षा क्षेत्र सहयोग का संकेत देता है। अब एकात्मक डिजिटल पहचान फ्रेमवर्क, अब श्रीलंका जो है वो कहीं ना कहीं भारत की जो आधार कार्ड जो नीति है उससे प्रभावित होकर अपने देश में एक आधार प्रणाली वो स्टार्ट करने जा रहा है, जहां पर क्या होगा कि बायोमेट्रिक डेटा लिए जाएंगे, वहां पर डिजिटल उपकरण में साइबर स्पेस में व्यक्तियों की पहचान रखी जाएगी, ये सारे जो है वो काम किए जाएंगे। यहाँ पर भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के सामने क्या क्या चुनौतियां आती हैं? पहली चुनौती आती है चीन का जो है बढ़ता प्रभाव। यह एक सार्थक कदम उठा पाने में विफल रही है जो भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसके बारे में। चीन दबाव ने चीन दबाव ने देश को कई जो क्षेत्रों के साथ हमारा समझौता होना था उसे फे, फैल कर दिया। घरेलू मामलों में हस्तक्षेप, अब ये देखो ये कहा जाता है कि भारत जो है वो नेपाल के घरेलू मामलों में जो उसकी संपूर्ण संप्रभुता है उसमें दे बद, मतलब कि कहें कि दखल दे रहा है। भारत नेपाल के भीतर और बाहर मुफ्त परागण और मुफ्त व्यापार में भी बाधा उत्पन्न कर रहा है तथा लोगों को एक सर, लोगों और सरकार पर दबाव बनाता जा रहा है। ये कहना है इंडियन एक्सप्रेस का, ऐसा मेरा नहीं कहना है। भारत की घरेलू राजनीति का प्रभाव देखिए, भारत की जो घरेलू राजनीति है वो एक बहुल, एक मुस्लिम बहुल देश बांग्लादेश में समस्याएं पैदा कर रही है। यह दर्शाती है कि भारत के जो पड़ोसी पहले की जो नीति यानी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, बांग्लादेश जैसे मित्र क्षेत्रों में गंभीर चुनौतियों का सामना कर रही है। पश्चिमी देशों की तरफ भारत का जो झुकाव बढ़ता जा रहा है, देखिए अभी आप देखिए क्वाड हो गया या फिर हमारे सामने मल्टीलेटरल एंड मिनीलेटरल जो इनिशिएटिव है, यानी कि जो पश्चिम जो जो देश है वहां पर भारत का थोड़ा बहुत झुकाव हो गया है, जिसके चलते जो है कि जो जो बाकी कंट्री जैसे श्रीलंका होगी, श्रीलंका का अभी पश्चिम देशों के खिलाफ कोई अच्छा रुख है नहीं, क्योंकि पश्चिम देशों ने जो एक रिपोर्ट निकाली जिसमें बोला गया कि नेपाल के अंदर मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है और इसकी एक बुराई की गई, जिसके चलते जो श्रीलंका है यहाँ पर इनके सामने एक जो मान ये जो पश्चिमी देश है इनके बीच में तनाव पैदा ही होता जा रहा है। अब इसके अलावा आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए भारत की पड़ोसी नीति के लिए हमें गुजराल सिद्धांत पर आधारित होनी चाहिए और यहाँ पर भारत की क्षेत्रीय आर्थिक और विदेशी नीति में एक एकीकृत करना एक बड़ी चुनौती बन गई है। देखिए अब छोटे-छोटे आर्थिक हितों को साइड में रखते हुए बड़े आर्थिक हितों पर फोकस करना चाहिए भारत सरकार को। ये सब बातें बोली गई। उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है भारत की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी वो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। फिर से पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें। बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.